दोस्तों, बहुत लोगों को फॉरेन जाना होता है, अब्रॉड जाना होता है, यूरोप जाना होता है, अमेरिका जाना होता है एमबीए के बाद। मुझे भी बीस इक्कीस साल में लगता था कि यार ऐसा जॉब मिले कि मैं लंदन चल जाऊँ, you know France चल जाऊँ, बहुत पैसे कमाऊँ। पर दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि इंडियन एमबीए से आजकल फॉरेन में प्लेसमेंट्स ज़्यादा नहीं मिलती, बहुत कम मिलती है। मतलब 2007 के पहले जो लेमन ब्रदर्स का क्रैश हुआ था, उसके पहले बहुत जॉब्स फॉरेन में मिलती थी, बहुत, मतलब कि 20 to 30% of the jobs भी ऐसा हुआ है कुछ साल फॉरेन में मिलती थी। मतलब कि अगर आप अच्छे स्टूडेंट हो, आपका प्रोफाइल अच्छा है, आपको फॉरेन जाना है तो आपका फॉरेन प्लेसमेंट हो जाएगा इंडियन एमबीए के बाद। तब फीस भी बहुत कम थी इंडियन एमबीए की, IIM अहमदाबाद बैंगलोर की बहुत कम थी, 2-3 लाख रुपए भी नहीं थी शायद, और लोग फॉरेन चले जाते थे। मतलब कि एक्चुअली वॉल स्ट्रीट में काम करते थे, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग जॉब मिलता था। ये 2007 के पहले की बात है। जो न्यूज़ में हवा हो रहा था कि 1 करोड़ की सैलरी मिल रही है, फॉरेन जा रहा है, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग कर रहा है, 3 साल में करोड़पति बन रहा है, इंडिया पैसे बेच के फ्लैट ले रहा है, ज़मीन ले रहा है, ये 2007 के पहले की बात थी। तब क्या था, मार्केट बहुत तेज़ी से बढ़ा था। एटलीस्ट ये इंडिया इंडियन एमबीए तो बहुत ही जल्दी ग्रो करा था। IIM Ahmedabad, IIM Bangalore, IIM Calcutta से अगर आप एमबीए कर लेते थे तो अगर आपको फॉरेन जाना है, आप अच्छे स्टूडेंट हो तो आप जा सकते थे। 2007 के बाद फॉरेन प्लेसमेंट्स थम गया, लेमन ब्रदर्स क्रैश और जो फिर रिसेशन आया, उसके बाद चीज़ें बहुत बदल गई। आज तो ऐसा है कि फ़ीस बहुत ज़्यादा है, 20 लाख से ऊपर है, और average placement actually in hand salary तो 1.5 लाख के आसपास ही है टॉप IIMs की। और अगर आपको IIM अहमदाबाद जाना है, वहाँ से फॉरेन जाना है, तो एक डे माइनस होता है। डे माइनस में कुछ इन्वेस्टमेंट बैंकिंग जॉब्स आती है तो आपका अब्रॉड प्लेसमेंट होता है, पर वो मुश्किल से सिंगल डिजिट्स हैं या 10-12 बच्चे ही होंगे जो फॉरेन प्लेसमेंट मिलता है मेरे हिसाब से, ज़्यादा नहीं मिलता लोगों को। 20 टू 30% के बाद यहाँ अभी इतना कम, तो फॉरेन कैसे जाए? तो दोस्तों प्लीज़ आप मेरी एडवाइस तो मानो, अगर आपको फॉरेन में जॉब करना है ना तो आप इंडियन एमबीए मत करो। आप या तो फॉरेन से एमआईएम करो या वर्क एक्स लेके फॉरेन से एमबीए करो, वो आसान तरीका है फॉरेन में बसने का। इंडियन एमबीए से आप 3 महीने फॉरेन घूम सकते हो। मेरा भाई अरिहन जैन IIM रायपुर से एमबीए किया है, वो 3 महीने student exchange IIM रायपुर से जाके आया था, वो पूरा यूरोप घूम के आया। फ्रांस में उसकी यूनिवर्सिटी थी लिल में, और उसने पूरा यूरोप घुमा। तो दोस्तों ये 3 महीने यूरोप सब्सिडाइज घूमने का मौका, मतलब कि आपका एक्चुअली कॉलेज का कॉस्ट बेयर कर देगा, और उसका कुछ 3 लाख लगा था सब कुछ मिला के, 2.5-3 लाख, पर उसमें सब कुछ था, like he travelled lavishly and पढ़ाई भी नहीं करना होता। तो आप 3 महीने का आपका हनीमून, 3 महीने का आपका मतलब uh, पूरा वेकेशन होता है ये यूरोप में। जो करना है आपको वेकेशन करना है, आप हनीमून बना सकते हो, तो जो भी ये आपका यूरोप में होता है, ये आप एमबीए में कर सकते हो।
टॉप IIMs में आज 20 से 30 परसेंट लोगों का प्लेसमेंट तो नहीं होता अब्रॉड, लेकिन IIM Ahmedabad, बैंगलोर और कलकत्ता में forty, thirty to forty percent of the लोग, of the people, they actually go abroad. ABC में जिनको अब्रॉड जाना होता है वो अब्रॉड जाते हैं एक्सचेंज में जनरली। सिलेक्शन कैसे होता है मैं आपको IIM बैंगलोर का बताऊंगा, हर IIM का अलग होता है, पर जनरली इसी टाइप का होगा मोस्ट IIMs में। IIM बैंगलोर में दो तरह का एक्सचेंज होता है, एक होता है पूरा एक्सचेंज, एक टर्म का एक्सचेंज, तीन महीने का एक्सचेंज। एक होता है छोटा सा एक्सचेंज, दो हफ्ते का। जो छोटा वाला एक्सचेंज होता है उसे BPIM कहते हैं। बिजनेस पार्ट, मतलब इसमें business partnering with international markets ऐसे कुछ है, तो आपको इंटरनेशनल मार्केट्स का बिजनेस सीखना होता है। ये दुबई और जापान में जनरली होता है। ये हमारे IIM Visakhapatnam में भी था जहाँ मैंने MBA किया, तो हम दुबई गए थे दो हफ्ते के लिए। छोटा सा है, दुबई जाते हो आप और आप वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ में जाते हो, आप सीखते हो कि कैसे वहाँ की इंडस्ट्रीज चल रही है, और आपको एक प्रोजेक्ट बनाना होता है लास्ट में कि आप वहाँ खुद इंडस्ट्री कैसे सेटअप करोगे। उसका आपको एक पूरा एक कोर्स होता है, this is a course, एक सब्जेक्ट के जितना आपको मार्क्स मिलता है, फिर ये जरूरी होता है पास करने के लिए विशाखापट्टनम में एटलीस्ट। ये IIM Visakhapatnam में था मेरे टाइम पे। पर ABC में एक नॉर्मल student exchange भी होता है प्रॉपर, जो तीन महीने का होता है, उसमें सिलेक्शन होता है आपके टर्म वन के मार्क्स से। IIM बैंगलोर में टर्म वन के CGPA से सिलेक्शन होगा, तो on the basis of the CGPA लोग डिसाइड करेंगे उनकी यूनिवर्सिटीज। जो टॉप CGPA लाए हैं वो अपने पसंद का यूनिवर्सिटी डिसाइड करेंगे, और जैसे सीट बढ़ते जाएगी बाकी के लोग अपना यूनिवर्सिटी डिसाइड करेंगे। पर जनरली बहुत लोग यूरोप जाते हैं, जनरली ज़्यादातर लोग यूरोप ही जाते हैं, और जिनको फॉरेन जाना था वो चल जाते हैं। अब क्या डिटेल्स इंपॉर्टेंट है दोस्तों, टर्म वन CGPA counts. अगर आपको एकदम अपने पसंद का यूनिवर्सिटी जाना है तो टर्म वन का CGPA IIM Bangalore में आपको अच्छा करना होगा। बाकी IIM से भी टर्म वन का कुछ तो वेटेज होता ही है, टर्म टू का भी क्या पता वो ले ले। अम, इसके अलावा टॉप IIMs में ABC में तो वन थर्ड ऑफ द लोग जाते हैं, डेढ़ सौ लोग जाते हैं साढ़े चार सौ में, तो थर्टी परसेंट लोग जाते हैं, तो बहुत आसान है जाना। अगर आपको फॉरेन जाना है तो आप चल जाओगे, क्योंकि बहुत लोग नहीं भी जाना चाहते, बहुत लोग दो तीन लाख रुपए खर्च नहीं करना चाहते। दूसरी बात है, इसमें पढ़ाई बहुत कम होता है, जहाँ लोग अब्रॉड जाते हैं पढ़ाई ईजी होता है, तो लोग जनरली ट्रैवल करते हैं, लोग अपना सपना you know सर्च करते हैं घूमने का। It's a very immersive, you know, it's amazing experience for people who done Europe travel, क्योंकि आपके दोस्त जाते हैं आपके साथ, वहाँ पे भी दोस्त बनते हैं, आप यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करते हो फिर घूमते हो, इट्स अमेजिंग। दूसरी बात प्लेसमेंट्स, तो कहीं कहीं कॉलेजेस में एक्सचेंज के साथ प्लेसमेंट्स हो जाता है, जैसे XIMB में student exchange के वक्त प्लेसमेंट्स होती हैं, तो बहुत लोग नहीं जाते कि प्लेसमेंट्स इफेक्ट हो जाएगा। अगर उन्हें PPO मिल गया समर इंटर्नशिप से तब तो वो चल जाते हैं, मतलब वो चल जाते हैं, उनको लगता है कि PPO उन्हें मिल जाएगा तो वो अप्लाई करते हैं, मतलब बहुत रिस्क होता है। और कभी-कभी वो मतलब वर्चुअल के द्वारा इंटरव्यूज दे देते हैं, स्काइप के द्वारा, VC के द्वारा, पर बहुत कंपनीज VC नहीं देना चाहती, वो वहीं पे GD कराती है, तो वो मिस हो जाता है कुछ कॉलेजेस में, जैसे XIMB में कुछ लोगों का मिस होता है, तो वो कॉल आपको लेना पड़ता है। आपको कॉलेज में जब जाते हो तो सीनियर से बात करके एक student exchange की कमेटी होती है, तो उनसे आप बात करोगे कि भाई प्लेसमेंट से क्लैश हो रहा है कि नहीं, ये आप पूछ लेना। अहमदाबाद बैंगलोर में प्लेसमेंट से क्लैश नहीं होता, बैंगलोर में लैटरल प्लेसमेंट्स होता है तो शायद उनसे क्लैश होता हो, पर वो जनरली वीसी से इंटरव्यू लेते हैं, तो उसमें मेरे को नहीं लगता कि अहमदाबाद बैंगलोर में प्लेसमेंट से क्लैश होता है, क्योंकि ये भी अहमदाबाद बैंगलोर कैलकाटा में तीन चार दिन में प्लेसमेंट्स हो जाते हैं, फाइनल प्लेसमेंट्स। तो, तो वो फाइनल प्लेसमेंट्स आपका एक्सचेंज के बाद होता है और आप घूम के आते हो, फिर आपका तीन दिन में प्लेसमेंट हो जाता है। तो placements are generally not impacted. In few B school placements, B schools placements might be impacted. तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर आपको फॉरेन जाना है तो आप वहाँ के student exchange कमेटी से बात कर लो पूरा कि भाई क्या सीन है और क्या चाहिए आपको। तो ये है आपका जिस्ट। अगर आपको फॉरेन जाना है ना एमबीए करने के बाद, तो आप एक्सचेंज तो घुमाओ, क्योंकि इंडियन एमबीए के बाद मेरे को नहीं लगता फॉरेन प्लेसमेंट मिलेगा आपको, लेकिन आप तीन महीने फॉरेन घूम सकते हो। मेरे लिए बहुत बढ़िया है यार वो चीज़ कि आप तीन महीने घूम रहे हो, सब चीज़ देखा हो, फिर इंडिया में काम करो, क्योंकि इंडिया इज इंडिया। बाकी अगर आपको फॉरेन बसना है तो एम आई एम करो या फॉरेन से एमबीए करो। All the best, stay safe and take care.